नमस्कार दोष्टें जैसी क्रश्णा कैसे हैं आप सब उम्मिद करती हूं खुश होंगे सुखी होंगे शंपन दोस्तों इस यूडियो में जो मैं आपको जानकारी देने के लिए जारी हूं इस उपाय को करने से आपके पास धन ज्यादा प्रमाण में आना सुरू होगा धन तो आएगा ही लेकिन ज्यादा प्रमाण में आएगा तो मेरे प्रम्ते आप धन से सुनना धन व्यक्ति के पास अमुक अमुक ग्रहों की पूजा करने से आता है या पिर जो ग्रह आपके कमजोर हैं उन्हें मजबूद बनाने से भी धन आता है, लेकिन राहु को मजबूद बनाते हैं, यदि आप कली उग में, तो धन आपके पास बड़ी बड़ी मात्रा में आता है, धन की गड़ेयां आपके पास आतनी रज़ाती हैं, यह उपाय दोस्तों आपके घर में धन को खीछ करके लेक definisks, और हर जगा आप कहीं पर भी बाव रखेंगे, आपको मान सम्मान दिलाएगा, आपके सरीर में इस फुर्ती बढ़ाता रही है, आपके मन को सुध्ध रखने का काम करता है, आज के दिन ये छोटा सा काम आप जरूर करें, जो आपको बताने के लिए जा रही हूं, और दोस्तों ये आपक कि कितना ही इंसान का मूड अफ हो, चाय पिने से तुरंत तार्थकालिक उसके अंदर ताजगी आती है, कोई भी वेक्ति है, उसके अंदर ताजगी आएगी, चाय की पत्ती, दोस्तों जैसे मैं बताती हूं कि हथा जोड़ी है, सियार सिंगी है, बिल्ली की जेर है, भोजन अंदर के गरम मश्णाय है, इस पत्ती है, इसके अंदर जवर्जस्त ऑसधिये गून है, और इसके अंदर देविक शक्ति है, जो आपको तर्ट तरव ताजगा बनाती है, जैसे आप बैठे हैं, आपके उबर कोई गंगा जल चाल देता है, अमुक नदी में स्नान आप करे आप कितने ही बेचेन हैं, आपके मन में बेचेन ही भरी है, आप रिप्रेशन में हैं, आप खड़े होकर के सिर से पानी डालना सुरू करें, स्नान कर लिए सनाल से दोस्तों, तनकी सुध्य तो होती ही सनाल से आपके मन पर भी उसका प्रभाभ पढ़ता है तुरंत आपका मन तरो ताजा होता है आप देखना, जो लोग नहीं नहाते हैं उसकी कामपरिजन में वो लोग जो दिन में 2-3 तिन बार नहाते हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं उनकी जो चेतना की शक्ती है वो ज़्यादा एक्टिव होती है किसी भी चीज से बहुत जल्दी जुड़ते हैं बहुत जल्दी छूटते हैं मतलग दोनों को आप comparison में लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि एक बिल्कुल सुक्ष्ण है और दूसरा बिल्कुल स्थूल है तो चाय पत्ति दोस्तों हर व्यक्ति के जीवन में जबर ज़स्त रोल अधा करती है साधार ढंक से हम चाय पत्ति की बात करतों चाय और चाय की पत्ति आपके सनी के प्रकोप को दूर करती है चाय का यूज सनी वार के दिन करने से आपके सनी मजबूत बनते हैं चाय का दान सनी वार के दिन करने से सनी मजबूत बनते हैं लेकिन दोस्तों यति बुद्धुवार के दिन आप घर में चाय पत्ती लाते हैं आपके राहू मजबूत बनते हैं बुद्वार के दिन आप जितने ज़्यादा चाय पीते हैं उतने आपके बुद्ध मजबुद बनते हैं बुद्वार के दिन चाय का दान करने से राहू मजबुद बनते हैं बुद्धवार के दिन चाय का आप जहां पर भी जितना भी यूज़ करते हैं उससे आपके राहू मजबूत बनने लग जाते हैं जब राहू आपके मजबूत बनते हैं तो आपके घर में धन अपने आप आना सुरूर हो चालता है आपको क्या करना है बुद्धवार के दिन आप किसी भी काम से घर से निकलते हैं नोकरी पर जा रहे हैं स्कूल में कहीं पर भी आप जाएं आप छोटी सी एक चाय पत्ती की पुड़िया बनाएं एक कागज ले ले कागज ये दिन नीले रनका हो तो बहुत बढ़िया रहेग उसमें आप थोड़ी सी चाय पत्ती रखे और उसकी पुड़िया बनाएं एक पुड़िया दोस्तों चाय पत्ती की अपने ज्येब में रखें एक चाय पत्ती की पुडिया आप अपने घर की नेरिक्ते दिशाanne रखते हैं बुद्वार के दिन इस कोने में चाय बनी बनाई चाय भी अधी आप रखते हैं या इस कोने में बैठ करके आप चाय भी पीते हैं तो भी आपको जबर ज़स्त फाइदा होता है जो चाय पत्ती की पुड़िया अपनी जेब में रखते हैं उसके उपर नीले रंका एक धागा बांदे हैं और आप उसको अपनी जेब में रखते हैं दोस्तों यदि आप हर बुधवार इस क्रिया को करने लग जाएंगे आपके राहु अपने आप मजबुत बन जाएंगे बुद्ध भी आपके मजबूत बनेगे राहू भी आपके मजबूत बनेगे बुद्धवार के दिन चाय की पत्ती अपने साथ रखने से अपनी जेवबे रखने से जहां आपके नोकरी धंदे हैं वहाँ पर चाय पत्ती रखने से या फिर जहां आपकी आपकी ओफिस है जहां बैठकर आप काम करते हैं वहाँ पर आप चाय पत्ती नहीं भी रखे तो थोड़ी सी चाय पत्ती को जमीन में बिखेड़ें बुद्धवार के दिन और उसको पूरा दिन पढ़ी रहने दिन दूसरे दिन आप उसको उठा करके ब बैठकर आप काम काज कर रहें वहाँ चाय की पत्ती रखने से चाय पत्ती जमीन में बिखेड़ देने से या चाय पत्ती जेब में रखने से चाय पत्ती जोर में रखने से दोस्तों कोई भी इसमें से आप एक भी काम करेंगे आपके घर में धन अतुलीत मात्रा में आना तो आप यूं रखेंगे और काम होता है जाय पत्ती बहुत पावुर्फूल चेज है आज के दिन इसकी एक पुडिया जेब में रख करके देखें बहुत बढ़िया लिजब आईगा उपाया को कड़ते रहे और हमेशा फुस नहीं को यसी बात हो जो समझ में ना रही हो तो क क्यों नहीं को